एक बार मैं पुनः केशव त्रिवेदी आप सबके साथ उपस्थित हूं आपके YouTube channel Tayari Online में। दोस्तों, आज हम एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित हुए हैं। वह टॉपिक है शब्द रूपान्तरण। जान लेते हैं कि शब्द रूपान्तरण के अंतर्गत क्या क्या आता है, क्यों इसकी महत्ता बढ़ती है। आपने कल का जो टॉपिक पढ़ा था वो था शब्द विचार। शब्द विचार में आपने शब्द, शब्दों के प्रकार, शब्दों के अर्थ के प्रतीति के विषय में जाना था। आज हम शब्द रूपान्तरण के विषय में जानेंगे। जिस प्रकार शब्द विचार आपके लिए ज़रूरी था, उसी तरह शब्द रूपान्तरण भी बहुत ज़रूरी है। चलिए देरी न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले शब्द रूपान्तरण, इसकी परिभाषा है विकारी शब्द। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि विकारी शब्द क्या है। यूँ तो आपने पहले ही पढ़ा है कि विकारी शब्द किसे कहते हैं। विकारी शब्द का ही अर्थ है अपने आप में जहाँ विकार उत्पन्न करता हो। विकार कैसा? जो लिंग, वचन, कारक, काल इत्यादि के आधार पर जिसमें कोई ना कोई चेंजिंग होती हो या जिससे शब्दों में बदलाव किया जा सके, वो विकारी शब्द कहलाते हैं। जिसमें सभी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया सभी विकारी शब्दों के अंतर्गत ही आते हैं। में विकार उत्पन्न करने वाले कारकों को विकारक कहते हैं, जिसमें लिंग, वचन, कारक, काल तथा वाच्य से शब्द के रूप में परिवर्तन होता है। लिंग, पहली बात का लिंग। लिंग क्या है? लिंग शब्द का अर्थ है चिन्ह या पहचान। व्याकरण के अंतर्गत लिंग उसे कहते हैं जिसके द्वारा किसी विकारी शब्द के स्त्री या पुरुष जाति के होने का बोध होता है, उसे हम लिंग कहते हैं। इसके प्रकार, लिंग के दो प्रकार होते हैं। नंबर एक पुल्लिंग, नंबर दो स्त्रीलिंग। पुल्लिंग जिसके द्वारा किसी विकारी शब्द की पुरुष जाति का बोध होता है उसे हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे गोविंद, अध्यापक, मेरा, काला, जाता इत्यादि शब्द लिए जा सकते हैं। स्त्रीलिंग में जिसके द्वारा किसी विकारी शब्द की विकारी शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है उसे हम स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे सीता, अध्यापिका, मेरी, काली और जाति इत्यादि शब्दों को लिया जा सकता है। इसमें यहाँ पर एक शब्द आया था वाच्य। वाच्य भी आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण टॉपिक है। वाच्य हम अगली किसी वीडियो में वाच्य के विषय में पढ़ेंगे। ये मोस्टली हर एग्जाम में, चाहे वो कंपटीशन एग्जाम है, चाहे वो विद्यालय एग्जाम है, चाहे वो बोर्ड के एग्जाम है, उन सब में वाच्य से एक या दो प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। लिंग की पहचान।
लिंग की पहचान शब्दों के व्यवहार से होती है। कुछ शब्द सदा पुल्लिंग रहते हैं तो कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग, और कुछ शब्द परंपरा के कारण पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होते हैं, उन्हें उभय उभय शब्द कहा जाता है। पुल्लिंग संज्ञा शब्दों की पहचान। नंबर एक, प्राणीवाचक पुल्लिंग संज्ञाएं जैसे पुरुष, आदमी, मनुष्य, लड़का, शेर, चीता, हाथी, कुत्ता, घोड़ा, बैल, बंदर, पशु, खरगोश, गैंडा, मेढक, सांप, मच्छर, तोता, बाज, मोर, कबूतर, कौआ, उल्लू, खटमल, कछुआ इत्यादि। ये पुल्लिंग शब्दों की पुल्लिंग संज्ञा शब्दों की पहचान करा रहे हैं। अप्रामाणिक वाचक पुल्लिंग संज्ञाएं हैं, जैसे निम्न संज्ञाएं सदैव पुल्लिंग में ही प्रयुक्त होती हैं। कुछ शब्द ऐसे हैं जो हमेशा नित्य पुल्लिंग में या नित्य स्त्रीलिंग में या नित्य एकवचन में या नित्य बहुवचन में प्रयोग होते हैं। जैसे पर्वतों के नाम हिमालय, विंध्याचल, अरावली, कैलाश, आल्पस, ये अप्राणीवाचक पुल्लिंग संज्ञाएं हैं जो सदैव पुल्लिंग में ही प्रयोग होती हैं। महीनों के नाम भारतीय महीने तथा अंग्रेजी महीनों के नाम जैसे चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, मार्च, ये हमेशा सब पुल्लिंग में ही प्रयोग होते हैं। दिन या वारों के नाम जैसे सोमवार, मंगलवार, शनिवार, ये नित्य पुल्लिंग हुआ करते हैं। देशों के नाम भारत, अमेरिका, चीन, रूस, फ्रांस, इंडोनेशिया। इंडोनेशिया को अपवाद के तौर पर स्त्रीलिंग में भी प्रयोग किया जाता है और श्रीलंका भी इसी कैटेगरी का शब्द है। अपवाद क्या है? अपवाद उसे कहते हैं, यहाँ कुछ विद्वानों के द्वारा कुछ बातें मान ली जाती हैं और वो वास्तविकता वो पुरुष में भी प्रयोग की जा सकती हैं और स्त्रीलिंग में भी प्रयोग की जा सकती हैं। ग्रहों के नाम भी इसी के अंतर्गत आते हैं जो नित्य पुल्लिंग में ही प्रयोग किए जाते हैं। ग्रहों के नाम सूर्य, चंद्रमा, मंगल, शुक्र, राहु, केतु, अरुण, वरुण, यम। अपवाद के तौर पर पृथ्वी को पृथ्वी को स्त्रीलिंग में प्रयोग किया जाता है। जहाँ तक है ज़्यादातर जो भी कंपटीशन एग्जाम में सवाल आते हैं वो अपवाद वाला जरूर उठाया जाता है, तो उस पर विशेष ध्यान दें। धातुओं के नाम है सोना, तांबा, पीतल, लोहा, लोहा और चांदी। चांदी इसका अपवाद है। वृक्षों के नाम नीम, बरगद, बबूल, आम, पीपल, अशोक और इमली इसका अपवाद है वृक्षों में। अनाजों के नाम चावल, गेहूं, बाजरा, जौ। अपवाद के तौर पर ज्वार, ज्वार भी एक अनाज का ही नाम है। कुछ विद्यार्थी जानते होंगे, कुछ नहीं जानते होंगे, ये गाय भैंस को जो चारा बोया जाता है वो ज्वार होती है। द्रव पदार्थों के नाम तेल, घी, दूध, शरबत, मक्खन, पानी। अपवाद के तौर पर लस्सी, चाय, ये स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं और बाकी शब्द पुल्लिंग में प्रयोग किए जाते हैं। समय सूचक नाम है क्षण, सेकंड, मिनट, घंटा, दिन, सप्ताह, पक्ष, माह। अपवाद के तौर पर रात, सायं, संध्या, दोपहर। वर्णमाला के वर्ण स्वर तथा का से हा तक व्यंजन। अपवाद के तौर पर ई, ई और री ये स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं। समुद्रों के नाम है हिंद महासागर, प्रशांत महासागर। मूल्यवान पत्थर रत्नों के नाम हीरा, पुखराज, नीलम, पन्ना, मोती, माणिक्य। अपवाद के तौर पर मणि, लाल। शरीर के अंगों के नाम सिर, बाल, नाक, कान, गाल, हाथ, पैर, ओठ, मुंह। अपवाद के तौर पर गर्दन, जीभ और अंगुली। तो इस प्रकार से हम बहुत सारे शब्दों को ले सकते हैं जो नित्य पुल्लिंग में या नित्य स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं। कभी कभी एक वचन और बहुवचन का इशू भी रहता है, वो भी हम आगे उसके विषय में जानेंगे। स्त्रीलिंग के जो शब्द हैं, संज्ञा शब्दों की पहचान, जैसे तिथियों के नाम प्रथमा, द्वितीया, एकादशी, अमावस्या, पूर्णिमा। हिंदी भाषाओं में अंग्रेजी, उर्दू, जापानी, मलयालम। लिपियों में देवनागरी, रोमन, गुरमुखी, अरबी, फारसी। बोलियों में ब्रज, भोजपुरी, हरियाणवी, अवधी। नदियों के नाम में गंगा, गोदावरी, ब्यास, ब्रह्मपुत्र। नक्षत्रों के नाम में रोहिणी, अश्विनी, भरणी। देवियों के नाम में दुर्गा, रमा, उमा। महिलाओं के नाम आशा, शबनम, रजिया, सीता। लताओं के नाम अमरबेल, मालती, तोरई। इसमें हम एक बात ये जान सकते हैं कि जहाँ भी आपको एक फैक्ट बताता हूँ कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग को पहचानने का ज़्यादातर सॉलिड तरीका क्या है, जो हम बिना पढ़े जान सकते हैं। बिना पढ़े केवल केवल दो बात समझ करके हम तुरंत ये बता सकते हैं कि ये पुल्लिंग होगा या स्त्रीलिंग होगा। लेकिन वो केवल अट्ठानवे परसेंट तक ही आपको कामयाब होगा, उसके लिए दो परसेंट आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। कह सकते हैं कि अगर अट्ठानवे परसेंट आपको अगर ये जानना है कि ये स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो उसको समझने का एक तरीका है, जो अकारांत होंगे, अकारांत का मतलब जिनके अंत में छोटा आ होगा, ऐसे शब्द अधिकांशतः सौ परसेंट नहीं कहता मैं, अट्ठानवे परसेंट वे शब्द पुल्लिंग ही होंगे। जैसे राम, अभिषेक, मनोज, ये इन सब के बाद में हमने ये देखा कि अकारांत है। और जो शब्द आकारांत होंगे, आकारांत और ईकारांत और उकारांत जो शब्द होंगे वो अधिकांशतः स्त्रीलिंग होंगे। जैसे आकारांत के लिए हम देख लेते हैं सीता, गीता, लता इत्यादि। ईकारांत के लिए देख लेते हैं सावित्री, धरित्री, कवित्री इत्यादि। उकारांत के देख लेते हैं रेणु, धेनु इत्यादि जो शब्द हैं, कह सकते हैं आकारांत और ईकारांत और उकारांत अधिकांशतः स्त्रीलिंग ही होंगे। और जो अकारांत शब्द होगा वो अधिकांशतः पुल्लिंग होगा। हिंदी में तो दो ही लिंग हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। संस्कृत में एक लिंग और है जिसे नपुंसक लिंग के नाम से जानते हैं, तो उसकी भी पहचान मैं आपको बता देता हूं कि जहां कहीं भी ज्यादातर हलंत मां का प्रयोग अं, अंत में होगा वो शब्द नपुंसक लिंग होगा। जैसे फलम, वृक्षम इत्यादि, जो जलम, जो मकारांत होंगे, हलंत मकारांत, वो नपुंसक लिंग होंगे। और इसके लिए कुछ प्रत्यय टाइप के भी बताए गए हैं, जैसे आ स्त्रीलिंग के लिए आई, आयन, आनी, आवट, आहट, ईया, ई, त, ता, ती आदि प्रत्यय युक्त जो शब्द हैं, जैसे छात्रा, मिठाई, ठकुराइन, नौकरानी, सजावट, घबराहट, गुड़िया, गरीबी, ताकत, मानवता, नीति, इस प्रकार के शब्द नित्य स्त्रीलिंग होंगे। लिंग परिवर्तन, पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाने के कतिपय नियम हैं। कुछ नियम हम जान लेते हैं, जैसे शब्दांत है, अकारांत को आकारांत में बदलकर, जो मैंने आपको पहले बताया था। जैसे अकारांत है छात्र, तो इसका स्त्रीलिंग बनाना है तो छात्रा, तो जो अकारांत है वो पुल्लिंग है और जो आकारांत है वो स्त्रीलिंग है। जैसे वृद्ध और वृद्धा, उसी तरह पूज्य और पूज्या, पूज्य शब्द पुल्लिंग है और पूज्या स्त्रीलिंग है। भवदीय और भवदीया। सुत, सुत माने पुत्र और सुता माने बेटी। अनुज माने छोटा और अनुजा माने छोटी। शब्दांत आ को ई में बदलकर, जैसे देव देवी, यानी यहाँ अकारांत से ईकारांत में बदला तो वो स्त्रीलिंग बन गया। पुत्र पुत्री, गोप गोपी, ब्राह्मण ब्राह्मणी, मेढक मेढकी, दास दासी। शब्दांत आकारांत को ईकारांत में बदलकर, आकारांत का मतलब है जिसके अंत में आ है और ईकारांत का मतलब है जिसके अंत में ई है। जैसे नाना, अब नानी। लेकिन ये बात मैंने जो बताई थी पिछली वीडियो में, जो अट्ठानवे परसेंट रखा था वो केवल इसीलिए रखा था कि केवल आप आंखें बंद करके ही ये ना समझ लें कि इसका स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। ये निर्धारण करना औचित्यपूर्ण से ठीक नहीं होगा। अगर इसका पूर्ण निर्धारण करना है तो उसके लिए आपको बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा। ये तो केवल एक आपको एक तरीका बताया था, जब जहां पर कोई तरीका ना समझ आए तो वो तरीका हमें समझ लेना चाहिए। जैसे नाना है तो उसका स्त्रीलिंग नानी, बेटा बेटी, लड़का लड़की, घोड़ा घोड़ी, रस्सा रस्सी, चाचा से चाची इत्यादि जो शब्द बने हैं वो पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बने हैं। लेकिन संस्कृत में इस प्रकार के जो शब्द हैं वो अपवाद के तौर पर देखने को मिलते हैं, जहां पर आकारांत हो और वो पुल्लिंग हो। पुल्लिंग होगा तो अकारांत ही होगा। बहुत कुछ, बहुत कम शब्द ऐसे हैं जो आकारांत होते हुए पुल्लिंग होंगे संस्कृत में। नंबर चार पे शब्दांत के आ को ईया में बदलकर, जैसे बूढ़ा से बुढ़िया, चूहा से चूहिया और कुत्ता से कुतिया, डिब्बा से डिबिया शब्द बना, बेटा बिटिया, लोटा से लुटिया। शब्दांत प्रत्यय अ को इका में बदलकर, जैसे बालक को बालिका, पाठक को पाठिका, लेखक को लेखिका, गायक को गायिका, नायक को नायिका और विधायक को विधायिका। आनी प्रत्यय लगा करके देवर पुल्लिंग है, देवरानी स्त्रीलिंग, भव पुल्लिंग है और भवानी स्त्रीलिंग, चौधरी चौधरानी, जेठ जेठानी, सेठ और सेठानी। तो इस तरीके से हम बहुत सारे शब्दों को बदल सकते हैं। नी से जैसे शेर है तो शेरनी, सिंह से सिंगनी, मोर से मोरनी। शब्दांत में ई के स्थान पर इनी लगाकर, जैसे हाथी है हथिनी, तपस्वी तपस्विनी, स्वामी स्वामिनी।
ऐसे ही इन प्रत्यय में माली से मालिन, धोबी धोबिन, नाई नायन, कुम्हार कुम्हारिन, यानी इन प्रत्यय लगा करके भी स्त्रीलिंग शब्द बनता है। आयन से भी स्त्रीलिंग बनता है, जैसे चौधरी से चौधराइन, ठाकुर से ठकुराइन और मुंशी से मुंशियाइन। तो जहाँ भी हमने देखा कि नी, इनी, इन और आयन जो प्रत्यय आपको पहले बताए गए थे वो प्रत्यांत शब्द नित्य स्त्रीलिंग हुआ करते हैं। जैसे वान शब्द के साथ वती लगाकर भी स्त्रीलिंग शब्द बनता है। गुणवान से गुणवती, पुत्रवान से पुत्रवती, भगवान से भगवती, बलवान से बलवती, भाग्यवान से भाग्यवती, सत्यवान से सत्यवती। और शब्दांत में मान के स्थान पर मति लगाकर जैसे श्रीमान श्रीमती, बुद्धिमान बुद्धिमती और आयुष्मान आयुष्मती। शब्दांत ता के स्थान पर त्रि लगाकर जैसे कर्ता का कर्त्री, नेता का नेत्री, दाता का दात्री। तो ये कुछ नहीं, इसमें नया कुछ भी नहीं है। जो आपको पहले प्रत्यय दिए गए हैं इसमें उन प्रत्यय को याद कर लीजिए। एक लाइन याद करने के बाद में आपको हमेशा ये बना रहेगा कि कौन सा शब्द स्त्रीलिंग होगा और कौन सा पुल्लिंग होगा। ये भी अक्सर एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। भिन्न रूप वाले कतिपय कुछ शब्द हैं जो एग्जाम में कई तरीके से घुमा फिरा करके पूछे जाते हैं। या तो वो लिंग परिवर्तन के तौर पर पूछे जाते हैं या वो शुद्ध अशुद्ध के तौर पर पूछे जाते हैं। तो इनका हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। जैसे कवि है तो उसका कवयित्री, वीर है तो उसका स्त्रीलिंग वीरांगना, दूल्हा दुल्हन, राजा रानी, बादशाह बेगम, वर वधु, मर्द औरत, नर नारी, पुरुष स्त्री, युवक युवती, विद्वान विदुषी, साधु साध्वी, बैल गाय, भाई भाभी, बहन, ससुर सास। तो इस प्रकार के भिन्न रूप वाले भी कुछ शब्द हैं। तो नित्य आपने इसमें एक बात समझी कि इसका विशेष ये है कि जैसे तारा, देवता, व्यक्ति आदि शब्द संस्कृत में स्त्रीलिंग होते हैं। संस्कृत की बात मैंने आपको बताई थी, किंतु हिंदी में पुल्लिंग है। संस्कृत में जो भी आकारांत है और ईकारांत है और उकारांत है, अकारांत का मतलब जिसके अंत में आ है, बड़ा आ, और ईकारांत का मतलब जिसके अंत में बड़ी ई है, और उकारांत का मतलब जिसके अंत में बड़ा ऊ है, वो शब्द निन्यानवे परसेंट संस्कृत में स्त्रीलिंग होते हैं, जैसे तारा, देवता, व्यक्ति आदि शब्द संस्कृत में स्त्रीलिंग होते हैं, किंतु हिंदी में ये पुल्लिंग माने जाते हैं। आत्मा, बूंद, देह, बाहु आदि शब्द संस्कृत में पुल्लिंग हैं, किंतु हिंदी में स्त्रीलिंग हैं। संस्कृत में एवं प्रत्यांतक शब्द यथा जैसे महिमा, गरिमा, लघिमा, सीमा आदि शब्द पुल्लिंग होते हैं, किंतु हिंदी में ये तत्सम शब्द होते हैं और स्त्रीलिंग में गिने जाते हैं। अप्रत्यांतक हैं जय, विजय, पराजय संस्कृत में पुल्लिंग होते हैं, किंतु हिंदी में स्त्रीलिंग में प्रयोग किए जाते हैं। कृत और तद्धित प्रत्यय से बने विशेषण या कर्तृवाच्य शब्द स्त्रीलिंग में पुल्लिंग शब्द के साथ यथावत प्रयोग होते हैं, कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय से बने। जैसे आकर्षक दृश्य या घटना देदीप्यमान, प्रकाश या ज्योति परिचित, पुरुष या महिला, धार्मिक संगठन या संस्था, धर्मज्ञ, पुरुष या नारी। सर्वनाम में लिंग के आधार पर कोई परिवर्तन नहीं होता। सर्वनाम लिंग के आधार पर उनमें कोई परिवर्तन नहीं होता, वो यथावत स्थिति पर बने रहते हैं। निम्न पदवाची शब्दों में भी लिंग परिवर्तन नहीं होता, जैसे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री, डॉक्टर, मैनेजर, प्रिंसिपल। इनमें पदवाची शब्दों में कोई लिंग परिवर्तन नहीं होता। ये स्त्री के लिए भी वही प्रयोग किए जाते हैं और पुरुष के लिए भी यही शब्द प्रयोग किए जाते हैं। तो आपके लिए मैं एक बात और बता रहा था वाच्य के विषय में, चलिए वाच्य भी बताता हूँ, पहले ये जान लेते हैं। वचन, सामान्यतः वचन शब्द का प्रयोग किसी के द्वारा कहे गए कथन अथवा दिए गए आश्वासन के अर्थ में किया जाता है, किंतु व्याकरण में वचन का अर्थ है संख्या से लिया जाता है। एक वचन का मतलब है कि एक और बहुवचन का मतलब है अनेक। हिंदी में केवल दो ही वचन है, एक वचन और बहुवचन, परंतु संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक व्यक्ति को एक वचन, दो व्यक्ति को द्विवचन और दो से अधिक व्यक्तियों को बहुवचन। परंतु हिंदी में केवल एक दो ही वचन होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन का तात्पर्य है कि एक व्यक्ति और बहुवचन का तात्पर्य है अनेक। तो जिसके द्वारा किसी विकारी शब्द की संख्या का बोध होता है उसे हम वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के, एक वचन और बहुवचन। एक वचन से एक वस्तु का बोध या एक व्यक्ति का बोध होता है, जैसे भरत, लड़का, मेरा, काला इत्यादि। और बहुवचन से अनेक वस्तुओं का बोध होता है, जैसे विकारी पद के जिस रूप से किसी एक से अधिक संख्या का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे लड़का से लड़के, मेरा से मेरे, काला से काले इत्यादि जो शब्द हैं। हिंदी में निम्न शब्द निम्न शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयोग होते हैं। ये जो नीचे दिए गए जो शब्द हैं ये हमेशा पूछे ही जाते हैं किसी भी एग्जाम में। जैसे आंसू, होश, दर्शन, हस्ताक्षर, प्राण, भाग्य, आदरणीय और व्यक्ति हेतु प्रयुक्त शब्द आप, दाम, समाचार, बाल, लोग, होश, हाल, चाल, ये शब्द नित्य बहुवचन ही प्रयोग किए जाते हैं। हमेशा ऐसे शब्दों में कोई परिवर्तन नहीं होता और ये शब्द कंपटीशन में थोड़े से घुमा करके पूछे जाते हैं कि इनसे वाक्य बनाया जाएगा और आपसे शुद्ध अशुद्ध छटवाया जाएगा। तो एक वचन में दर्शा देगा। जैसे कुछ शब्द उठा लेते हैं कि आप चला गया, तो आपने ये समझा कि आप जो है वो अकेला है, तो लेकिन जो आप शब्द है वो बहुवचन है नित्य, तो आपके साथ चले गए ही शुद्ध होगा। तो आप चले गए इस प्रकार का शब्द बिल्कुल शुद्ध है। जैसे कि मैं आपको एक और बात पूछता हूं कि आप कमेंट बॉक्स में जाके बताएंगे कि साधु जो शब्द है वो एक वचन होगा या बहुवचन होगा? साधु शब्द कमेंट बॉक्स में जाकर के बताएं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही साथ दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर हम आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि जिससे कि आपको इस तरह की वीडियो और मिलती रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। वचन परिवर्तन हिंदी व्याकरण के अनुसार एक वचन शब्दों को बहुवचन में परिवर्तित करने हेतु कतिपय नियमों का उपयोग किया जाता है। जैसे शब्दांत आ को ए में बदलकर कमरा से कमरे, लड़का से लड़के, बस्ता से बस्ते, बेटा से बेटे, पपीता से पपीते और रसगुल्ला से रसगुल्ले। शब्दांत आ को ए में बदलकर जैसे पुस्तक से पुस्तकें, दाल से दालें और राह से राहें। ये वचन परिवर्तन है। इसी प्रकार के बहुत सारे वचन हैं। शब्दांत में आए आ के साथ ए जोड़कर बाला से बालाएं, कविता से कविताएं, कथा से कथाएं। ई वाले शब्दों के अंत में ईया लगाकर दवाई से दवाइयाँ, लड़की से लड़कियाँ, साड़ी से साड़ियाँ, नदी से नदियाँ, खिड़की से खिड़कियाँ, स्त्री से स्त्रियाँ। स्त्रीलिंग शब्द के अंत में आए या को या में बदलकर जैसे चिड़िया चिड़िया, डिबिया डिबिया, गुड़िया गुड़िया। स्त्रीलिंग शब्द के अंत में आ आए ऊ को ऊ के साथ ए लगाकर जैसे वधू से वधुएं, वस्तु से वस्तुएं, बहू से बहुएं। ये बहुवचन बनाने के कुछ नियम हैं।
इनको सबको देख लीजिए। अब इसका विशेष हम पढ़ लेते हैं। संबोधन शब्दों में ओ न लगाकर ओ की मात्रा ही लगानी चाहिए, जैसे भाइयों, बहनों, मित्रों, बच्चों, साथियों। परिवार संबंधों के वाचक आकारांत देश शब्द भी बहुवचन में प्राय यथावत ही रहते हैं, जैसे चाचा, माता, दादा, बाबा। किंतु भांजा व भतीजा व साला से भांजे, भतीजे और साले शब्द बनते हैं। विभक्ति रहित आकारांत से भिन्न पुल्लिंग शब्द कभी कभी परिवर्तित नहीं होते, जैसे बालक, फूल, अतिथि, हाथी, व्यक्ति, कवि, आदमी, सन्यासी, साधु, पशु, जंतु, डाकू, उल्लू, लड्डू, रेडियो, फोटो, मोर, शेर, पति, साथी, मोती, गुरु, शत्रु, भालू, आलू, चाकू। विदेशी शब्दों को हिंदी में बहुवचन हिंदी भाषा के व्याकरण के अनुसार बनाए जाने चाहिए, जैसे स्कूल से स्कूलें ना कि स्कूल्स, कागज से कागजों ना कि कागजात। भगवान के लिए या निकटता सूचित करने के लिए तू का प्रयोग किया जाता है, जैसे हे ईश्वर तू बड़ा दयालु है। निम्न शब्द सदैव एक वचन में प्रयुक्त होते हैं, जनता, वर्षा, हवा और आग। इसमें याद करने वाली जो बात है वो नित्य एक वचन, जैसे जनता, वर्षा, हवा, आग, और जो नित्य बहुवचन है जो इस लाइन में आपको बताए गए थे वो शब्द हमेशा हमें, जैसे आंसू, होश, दर्शन, हस्ताक्षर, भाग्य, आदरणीय व्यक्ति हेतु प्रयुक्त शब्द आप, दाम, समाचार, बाल, लोक, होश, चाल, ये इत्यादि जो शब्द हैं नित्य बहुवचन में प्रयोग होते हैं, और जनता, वर्षा, हवा, आग ये नित्य एक वचन में प्रयोग होते हैं। तो thank you. आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, और ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर पुनः हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए चाहता हूँ इजाज़त। जय हिंद।